आनंदलो प्रतिदिन के जीवन का में आपका आज स्वागत है दो प्रेश्टों के साथ में शुरुआत करती हूँ क्या संगर से आप अताश हो गए है या पिर तनाव और निराशा से क्या आप खुद को इसी सोच में डूबा पाते हैं कि कितना कठिन है ये ठीक है आज हम इसी विशे पर चर्चा करेंगे और मेरा विश्वास है कि इससे आपकी समस्या सुलज जाएगी और इन्हें अपनाने से मूल तोर पर हमारा जीवन बदल सकता है तो आखिर वो क्या है ये केवल प्रभू का अनुग्रा है मैं जानती हूँ शायद आपने प्रभू के विशे सुना होगा और शायद विबन परिभाशाएं भी सुनी होंगी उनमें से एक सर्वप्रिय अनुग्रह ईशु मसी के द्वारा परमेश्वर तक पहुचाता है और यही सच है पर अनुग्रह पवित्रात्मा की वो सामर्थ भी है जो हमारे जीवन में प्रवेश करती है उन कारियों को सफल बनाने की शक्ती देती है जो हमारे लिए संगर्ष के बाद भी संभव नहीं है यही एक परिभाशा है जिसे मैंने अपने साल बर के अनुभव से सीखा है कि प्रभु का अनुग्रह कैसे ग्रहन करे अनुग्रह प्रभु की सामर्थे जो बिना दाम हमें प्राप्त है जिससे हम उन कारियों को आसानी से कर सके जिने कटिन परिश्रम और मेहनत के बाद भी हम नहीं कर सकती और किसी तरह आप कुछ कारी कर सके तो निश्चित आपने उसे करने में कड़ी महनत और प्रयास किया होगा और आपके मन में यही विचार आते होंगे कि जिन्दगी कितनी कठिन और निराशा जनक है अकेले बोज उठाना कितना कठिन है और कितना बोज है काम काप पर और कित परिश्रम करने वालों और बोच से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ मैं तुम्हें विश्राम दूँगा, और Amplified Bible कहते हैं कि मैं तुम्हें आराम, शान्ती और ताजगी दूँगा, अनुगरह प्रभु की ओर से हमें उदारता का वर्दान है, हमें से कोई इसके योगी प्रभु हमें देना चाहता है, पर हमें ये समझ रहा है कि कैसे लिए, लोगों के मन में अनुगरह के प्रती भिन्न भिन्न विचार है, कुछ लोगों ने कुछ अध्यन किया, कुछ लोगों को वहवारिग्या नहीं, आप जो वीडियो देखने जा रहे हैं, उसमें हमने किया, और उनसे बाचीत की कि प्रभु के अनुगरह के प्रती उनके क्या विचार है, जो कुछ भी मैंने किया, अगर कुछ किया, उसने मेरे जीवन को बरवाध ही किया, और कुछ अच्छा नतीजा मेरे लिए नहीं निकला, मैंने सुचती कि मैं योगी थी, मुझे क्यों प्रभु चाहेगा, एक पल की लिए भी प्रभु क्यों मेरी सुधी लेगा, आप मेरे बारे में कुछ भी सोच सकते हैं, मेरी दशा तो सुवर जैसी थी, आत्मत्य करना चाहता था मैं, मुझे स्वाइन से घ्रिना थी, मुझे अपने हाल से घ्रिना थी, प्रभु तुमें नहीं चाहता, यहीं जीवन है, मैं एक मूर्ख व्यक्ति थी, जिसे कोई समझ बिलकुल नहीं थी, मेरे परिवार ने मुझे छोड़ दिया, मेरे पास कुछ नहीं था, मैं तो स्रियों के पीछे जाता और पाप करता, मैं प्रभू को ढूनने लगी, वो मुझ से मिले जहां मै मैं मौत से डरती थी, जो मेरे जीवन की सचाई थी, मौत का डर था, फिर भी मैं जानती थी कि यही ठीक होगा, क्योंकि प्रभू मेरे साथ था, और उसकी बाप तिसमा लेने के लिए, मैंने वेदी के सामने गुझने ठेक दिये, मैं बताओ, यह मेरे जीवन का अपूर्व अनुभव था, क्योंकि मैं प्रभू की दिस्टी में कैसी नन्नी बच्ची थी, जिसमें कभी मलता ना थी, कभी नहीं, उसकी दिस्टी में मैं एक शुद्ध, पवित्र, सच्ची, लड़की थी, मैं उसकी बेटी थी, हाँ, वो मेरी देखभाल करता, क्योंकि उसने बुझ इधी रचा था, चारलेट जाकसन को प्रभू से चुटकारा मिला, वो प्रभू की संतान है, उसकी संतान, मैं तुसका अनुग़र्वर दया से प्रति दिन जीती रहा, प्रति दिन उसकी दया तो बिल्कुद नहीं होती गई, मेरी आशा प्रति दिन नहीं हुई, सच मैं. तो आखिर ऐसा क्या था जिसने इन लोगों को बदल दिया हमने उनकी गवाईयों के दो पहलूं को देखा उनकी दैनी दशाती स्वयम को तुच्छ समझते उनमें कोई जीवन नहीं था कुछ आत्म हत्या करना चाते थे विहीन भावना से ग्रस्त थे और पश्चात हम उनके विशे सुनते हैं सब कुछ बदल गया तो किसने ये बदलाओ लाया ये उनका संगर्श या मैनत नहीं थी ये उनके मित्र नहीं थे ये कोई ऐसी चीज थी जिसे बाजार में काउंटर पर खरीदा जाए ये प्रभु की करुणा और अनुग्रा था ये प्रभु का अनुग्रा और कृपा थी जो उनके जीवन में प्रविश करे थी कि कुछ कर सकें एक प्रश्ण मैं आपसे पूछती हूँ आपने खुद को बदलने का प्रयत्न किया कई बार जब हम ईशु मसीह के जरीए परमीश्वर से संबन जोडते हैं और बाइबल का अध्यान करते हैं हम इस वह में ऐसी बाते नजर आती जो हमें भली नहीं लगती हैं जब मैंने बाइबल का अध्यान शुरू किया पहले मैंने सुचा कि समस्या दूसरों की और जब वचन का जितना गहन अध्यान करती रही उतनी गहराई से जाना कि समस्या मेरी है तो उसके बाद एक और समस्या आई क्योंकि मैंने खुद ही अपनी समस्या को सुलजाना शुरू किया मैं समझ गई अपनी समस्या, फिर प्रभू के निकर जाकर उसका अनुग्रह उसकी मदद मांगने के बदले मैंने समस्याओं से समझोता कर लिया और स्वयम को बदलने का प्रयास करने लगी बाइबल योहना पंदरा में कहती है तो मुझ में बने न रहो तो नहीं फल सकते आज इस पर मनन कीजिए, मैं जानती हूँ कई लोग जो आज मुझे देख रहे हैं उन्होंने आपने जीवन में भिन्न भिन्न स्तितियों से संगर्श किया होगा आप में से कई खुझ से जूज रहे हैं आपकी व्यक्तित्व में कुछ ऐसी बाती हैं जो आप पसंद नहीं करते हैं शायद आप अनुशासित नहीं हैं और ज्यादा अनुशासित होना चाहते हैं शायद लोगों के साथ आप निर्दई हैं और शायद आप दयालू होना च चाहते हैं और आप सज्जन पुरुष बनना चाहते हैं शायद आप बातूनी हैं शायद अपने ही विचारों से आपका मेल नहीं शायद आपको किसी चीज का नशा है और खुद को बदलने का बार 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 प्रेत्न करते हैं और अगर मेरी तरह आप कुछ करना चाहे तो हम जितना भी बदलने की कोशिश करें, उतनी भूले हमसे होती रती, इसलिए आप सोचने लगते हैं कि आखिर मुझ में क्या खराबी है, और फिर हम प्रेरित पॉलुस की तरह सोचते हैं, रोमियो साथ उननीस में कि मैं कैसा अभागा हूँ, जिस काम की इच्छा मैं नहीं करता वही किया करता हूँ, जिस भले काम की इच्छा रखता हूँ, उसे कर नहीं पाता, ये कहते हुए बात खत्म करता है, मुझे मृत्यू की देह से कौन छोड़ाएगा, और जैसे कि उसे आलोकिक प्रकाश मिल गया, और उसने का ओ, धनिवाद प्रभू वही छोड़ाएगा, आप जानते हैं, ये सुसमाचार का एक अच्छा समाचार है, आप इशू मसी के द्वारा प्रभू से समझ जोड़ सकते हैं, इशू मसी हमारे लिए मरा, वो हमसे प्रेम करता है, तुमारा उद्धार एक ऐसी चीज नहीं, जो तुम अपने भले कामों से खरीच सकते हो, ये अपना ले, कई लोगे जो इशू को अपना उधार करता मान लेते हैं, फिर भी जै की रहा नहीं अपनाते, उनके विचार कभी सपच नहीं होते, सही धंग से बात करना कभी नहीं सिकते, सही वैवार नहीं सिकते, फिर भी वे नाना प्रकार के दासत्व में अपना जीवन व्यतीत करते थे क्योंकि वे नहीं जानते कि परिवर्तन कैसे लना है, बाइबल पढ़ते हैं और परिवर्तन चाहते हैं, हम बाइबल पढ़ने लगते और उस पर मनंद करते हैं, बापरे बाइबल कहते हैं हमें जलना नहीं चाहिए और मुश्किल है कि मैं जलती हूँ, ओ ब अपने मस्तिश को संतुलित रखना चाहते हैं। अपने जीवन की बुराईयों की और ध्यान देते हैं आप अपने आपको दोशी ना ठहरा हैं। ये पवित्रात्मा विश्वासियों के अंदर बसी रहती है और बाईबल में इसे सहायक कहा जाता है। ये आप नया जन्म पाय मसी हैं तो आपके जीवन में एक दिव्य सहायक है। पर मैं सोलती हो प्रश्णी ये है कि क्या आप उसे अपनी मदद करने देंगे। पवित्रात्मा को पूरी बाईबल में कई नाम से पुकारा जाता है पर एक नाम जो उसका है अनुग्रह की आत्मा और विनय की आत्मा भी। जब हम प्रात्ना करते हैं और प्रभु से मदद मांगते हैं तब वो अपना अनुग्रह भेजता है। अनुग्रह की द्वारा आप बचाय जा सकते हैं अधिकांश लोगोंने कम से कम नए जन्माए मसीय ने अनुग्रह के विशे काफी सुना है अनुग्रह के द्वारा बचाय गए हैं। किन्तु बाइबल कहती है, जिस तरह से हम बचा गए ठीक, उसी प्रकार हमें जीना चाहिए, इसलिए हमें ये भी सीखना है कि अनुगरा के साथ हमें कैसे जीना है, कल के कारिकर मैं अनुगरा के साथ जीवेत रहने के विशे और अधिक बात करेंगे, पर एक चीज जो मैं प्रबु हमें नवीन रिदे देता है, और चाहता है कि हमारी जीना होगा के अधिक बात सुनिए, आप नहीं बदल सकते हैं, अवश्य हम निर्ने कर सकते हैं, और चीजों को बदल सकते हैं, पर अगर कोई ऐसा कारे जिसे हमारे भीतर पूरा होने की जरूरत है, तो केवल प प्रबु हमें नवीन रिदे देता है, और चाहता है कि हमारी आत्मा के द्वारा वो कार्य करें, केवल प्रबु ही हमें अनुगरह प्रदान कर सकते हैं, जो हमें पूर्ण स्थिति का आभाज दिलाता है, कि जो कुछ हम करने पर हैं, वो हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो हमें सबस्या में डाल सकता है, और वो ही हमें अनुगरह दे सकता है, कि मैं सही नेड़े लूँ और वो जरूर देगा, यदि हम उससे मदद मांगें, आपके लिए जरूरी है कि प्रातना अधिक करें, और संगर्ष कम करें, काश विने की आत्मा न अनुगरह की आत्मा जीवन में मदद करें, मैंने अपने आपको बदलने में बहुत महनत की, प्रभू से एक प्रबल नाता जोडने के बाद, बाइबल पढ़ने के बाद, और अपनी सारी गलतियों को ढूडने की कोशिश करने लगी, और मैं सिर्फ सच में बेहद हताश थी, सांसारीक निराश से घिरी, एक प्रतीक, एक विफल मसीही थी, पर धन्नी हो प्रभू का, आखिरी मैंने प्रभू के अनुग्रह को प्राप्त करी लिए, अब मुझे प्रभू के अनुग्रह के विशे काफी अनुभय और मैंने ये पुस्तक लिखी, इफ नौट फॉद ग्रेस अब गौड, वास्तों में ये वो किताब हैं जो मैंने कई साल पहले लिखी, पर आज हम इस किताब से शिक्षा देना चाहते थे, क्योंकि प्रभू का अनुग्रह हमारे जीवन में बेहद शक्ती शाली है, आपकी निराशा क्या है आपके बच्चे, क्यों नहीं उन्हें बदलने के इंदर घुसके उन्हें बदल नहीं सकते हैं, आप लोगों को तंग कर सकते हैं, और उनसे बहस कर सकते हैं, उनकी पीछे पर सकते हैं, उन्हें धमका सकते हैं, उन पर दबाव डालने की कोशिश, पर ये सब खशनी की होगा, ये कभी स्थाई नहीं होता है, मैं उन दिनों क मुझे पता चला कि ये बिल्कुल नहीं हो सका, मेरी कोशिश बिल्कुल व्यर्थ थी, मैंने जितना बदलना चाहा, उतना उनका लगाओ बढ़ता है, आखिर मैं समझ गई कि यदि वो वश में नहीं, तो सिर्फ आप ही उसे बदल सकते हैं, शायद यही सीमा के अंदर है, शायद मैं नहीं हूँ, कभी-कभी हम दूसरों की गलतियों की विशे सोचते, और हमारी दृष्टी वहीं लगी रहती है, और हमें ही कुछ ऐसा होता, जिने प्रभु बाटना चाहता है, हमें चाही को दूसरों को ईश्वर पर छोर दे और प्रभु को उनकी सुधी लेने दे, मैं जानती हूँ, शायद सुनना कुछ कठेन होगा, पर यही आज हमें सुनने की जरूत है, आप सुचते हैं सारा दोश दूसरों में ही हैं, और आप उन्हें सुधारने में लगे हुए हैं, मैं डेव को बदलने की दून में थी, और अपने बच्चों को, माता पिता को, पडोसियों और मित्रों को बदलना चाहती थी, और आप जानते हैं, इन में मुझे निराशा ही मिली, अंप में मैंने जाना कि मुझे जरूरी नहीं कि एक छोटी पवित्रात्मा बनकर जगा जगा घूमूं, और लोगों को हमेशा दोशी ठहराती रहूं, मेरे लिए जरूरी था कि उनके लिए प्रात्ना करूं, और प्रभू पर भरूसा रखो कि जो भी परिवर्तन उनके जीवन के लिए जरूरी है, वो परिवर्तन वो उनमें लाए, मेरा विश्वास है आप में से कई लोगों को जो इसे देख रहे हैं, इस वक्ती सी परिवर्तन की जरूरत है, आप लोगों को भी, हम अब एक छोटा विश्राम लेंगे, और जब हम वापस आएंगे, हम प्रभू की सामत भरी शिक्षा को जारी रखेंगे, कि कैसे आप अनुग्रह से उद्धार पा सकते हैं, और कैसे अनुग्रह से जीवित रह सकते हैं, और आपको एक प्रभावशाली गवाही दिखाना चाहते हैं, उस दमपती की जिनका जीवन बदल गया, जब प्रभू ने उन्हें अपने उद्धार का मार्ग दिखा, जब बॉब और कैरोल विल्सन ने हमारी सभा में प्रभू को अपना रिदय अर्पित किया, पहली बार उन्होंने अनुभो किया, प्रभू के अनुग्रह ने उनके दुखी जीवन को कैसे सुख मैं बना दिया, आपको ईशु क्या आउशकता है उद्धार पाने के लिए, अपने हाथ उठाई अगर आप ऐसा समझते हैं, जब उन्होंने वहाँ परवेदी का पुकारा दिया, मैंने अपने रिदय में जान लिया, कि मेरा समय आ गया है, मैंने अपने हाथ उठाई और अपना जीवन इशु को दे दिया, मेरी पत्नी तो पीछे चली गई थी, लेकिन वो फिर वापिस आगी, उस वक्त मैं इसके मह महत्व को नहीं समझ पाया, लेकिन सच मुझ ये एक, एक बहुती महत्वपुर नाउसर था, बहुती महत्वपुर नाउसर था, मेरी मां बहुत खुश हुई, वो करीब 30 वर्ष्यों से प्रातना कर रही थी, कि उनका पुरा परिवार मसी में एक होकर जीए, धीरे धीरे प्रभु बाब को बदलने लगा, उसका अकेला पन मरते हुए, जो इन वर्ष्यों में उसने सहा, उस लट से चुटकारा दिलाते हुए, जिसने उसकी दो शादियों का नाश किया था, और करल के साथ वैवाहिक जेवन भी डगमगा रहा था, मेरा परिवार तो हमेशा शराब पीने में आनन बनाता, यही मेरे जीवन में समा गया, और मेरे जीवन पर पुरी तरह से कबजा कर लिया, मेरे जो घर थे सब चले गए शराब के कारण, क्योंकि मैं शराब के लिए पैसा खर्च करता और बिलने चुकाता था, वो काम से घर लोड़ता मुझे लेता और हम दोनों शराब खाने की और जाते थे, वो करीब चार पांच पॉइंट्स पी लेता, दो या तीन विस्की, फिर हम निकल पड़ते, घर लोड़ते हुए भी, वो शराब खरीता, दो सालों तक ऐसा चलता रहा, प्रभु की सहायता से बॉप ने अपनी बुरी लग पर जाई पाई, और अब उसका अध्यान, अपने जीवन में दो महत्पुन रिष्टों में केंड़ी थे, प्रभु से उसका संबंद, और दूसरा उसकी पत्नी से, हम बहुत समीब इसलिए आए क्योंकि समस्याओं से घिरे होने के कारण एक बहुत बड़ दिवार थी, और वो दिवार अब नहीं है, अब मैं सोचता हूँ कि सबसे बड़ी बात है कि हम विश्वास बना रहे हैं, यदि मैं काम नहीं करता तो पब में रहता, इसलिए एक द हमीज से भी जादा हमारे पास समय है, हमारे पास है, अब बहुत जादा अंतर आ गया है, बाब और केरल केते हैं कि उन्हीं विश्वास है कि आखिर पहली बार वे एक दूसरे को पहचान रहे हैं, जैसे कि वे लंबी रातों का अच्छा समय शराब पिने में बिताया करते अब वो बदल गया है, हम घर में हमेशा साथ साथ पढ़ते, एक दूसरे के लिए पढ़ते, हमेशा नहीं करते लेकिन सच कहूं तो, हम दोनों को और भी आगे जाना है जैसे जॉइस कहती है कि मैं वहाँ नहीं जा मुझे रहना चाहिए था, पर प्रभु का धन्यवाद अब मेरे पास पती है, एक ऐसा पती जो पीता नहीं और हमने इशु मसी को पा लिया है, मतलब कोई और नहीं केवल इशु, इशु ही है बॉब और कैरोल ने प्रभु के अनुग्रह का अनुभाव किया, जो उनके जीवन में प्रभावित हुआ, और आप भी वही अनुभाव कर सकते हैं जैसे कि मैंने पहले कहा था पहले हम प्रबु के अनुग्रों को ग्रहन करना चाहते हैं ताकि हमारा उधार हो और हम प्रबु से संबंद जोड सके इश्यू मसीह के मारे जाने गारे जाने और जी उठने के द्वारा इश्यू ने हमारे पापों का मूले चुकाया इसके पहले कि वो प्रबु से संबंद जोडता उसका स्थिर हो जाना बिलकुल भी जरूरी नहीं था और आपने ध्यान दिया होगा कि एक साक्षी ये प्रगट करते है कि प्रबु ने बाप को उसी हाल में ब्रहन किया जैसा कि वो था वो अब भी पीता था वो अब भी शराब खाने में जाता और राद भार शराब में डूबर रहता किन्तु प्रबु ने उससे इतना प्रेम किया कि वो उसे वहीं मिला जहां वो था फिर प्रभु ने उसे नया रिदय प्रदान किया, प्रभु ने उसे नया भिलाशाएं दी और वो बिल्कुल पीरा नहीं चाहता कुछ महीने लगे उसे इस पीने की बुरी आदत छुडाने में किन्तो अपनी नई जिन्दगी की ओर उसका जोकाओ बढ़ता है गया जो आज उसे इशू मसी में प्राप्त हुई थी हमेशा प्रभु से प्यार करते, कभी दोशी नहीं ठराते, उसकी मदद करते, उससे सिखाते बाप सीख रहता कि कैसे प्रभु पर भरोसर रखे मैं नहीं जानती आप अपनी जीवन में कहा हैं, किन्तु मैं यह मैसूस करते हैं, ऐसे कई लोग हैं, जो मुझे इस वक्त देख रहे हैं और आपको इशू मसी से वक्तिगत संबन चाहिए, और यदि आपने उध्धार पाया है, आपको सीखना हुआ आपने दैनिक जीवन में प्रभु का अनुगरा कैसे प्राप्त करें, जिससे आप निराशा और संगर्ष के बिना जी सकें, वो पुस्तक जो मैंने लिखी है, तुम्हारा प्रभु का अमुली वर्दान, तुम्हारा उध्धार हुआ है, और नियाए से तुम्हारा छुटकारा पाना, और इशू मसी की उध्धार में सहभागी होना, विश्वास के द्वारे या आपके विश्वास के द्वारा आता, प्रभु मदद नहीं कर सकते से मांगे तो वो ऐसा करेगा वो आपको नया प्राणी बना देगा और आपको एक नया जीवन जीने का अवसर देगा इसका यारत नहीं कि आपकी सारी समस्या एक रात में भी लीन हो जाएंगी देखिए आपका एक बहुत ही बुरा दिन जो इशु मसी के साथ बीता हो बहतर ह आपको एक नवीन जिन्दगी मिल सकती है जो अनुग्रा के वर्दान स्वरूप मिलेगी ये उद्धार तुम्हारी ओर से नहीं ये आपको कर्मों से नहीं आपके प्रैतने द्वारा नहीं वरन परमेश्वर का दान है औरना कर्मों के कारण है व्यवस्ता पूरा करने के द स्वयम परगर्ण न करे या उससे महिमा पाए। इसलिए अभी में उनके लिए प्रात्ना करूंगी जिनोंने आप तक इशु मसी को अपना उधार करता नहीं, मानोर आप निराशा, दुर्दशा और बोच से दबे, तनाओं से गिरे, जीवन से दूर रहने को तैयार है। आप तैयार है कि प्रभू आपको बदल दे और आप तैयार है उन सारी बातों का परित्याग करने के लिए जिने प्रभू आपकी जिन्देगी से दूर करना चाहता है उसके अनुगर और उसकी साहता से। पर ये समझ ले कि आपको उसके समी पाना है जिस हाल में आप है, हम जैसे भी हो वो हमें ग्रहन करता है और जैसा हमें चाहिए वैसा ये बनाता है। आपको जानना है कि वो आपके भीतर रहता है और आपको जानना है कि प्रभू आपसे प्रेम करता है। जानती हूँ कि मेरे कारण क्रूस पर मारे गए और अपना रक्त बहाया। मैं पापी हूँ, मेरे पाप क्षमा कर, मैं मसीही बनना चाहती हूँ। मैंने स्वेम को आपको दे दिया। मैं जैसी हूँ मुझे स्विकारे और अपनी च्छा उनसार मुझे बनाए। मुझे बिलकुल नया विक्ती बना दीजी। इशू के नाम में आमीन। ये एक साधारन सी प्रातना है, पर ऐसी प्रातना जो कारी करेगी। स्क्रीन के नंबर पर आप हमसे संपर्क करें। हम आपको पुस्तक भीजना चाहते हैं, जो इशू मसी में नया जीवन बिताने में आपकी सहायक होगी। कल हम चर्चा करेंगे कि प्रभू के अनुगरा की द्वारा निराशाओं से स्वतंत्र होकर हम कैसे जी सकते। आप जितना जानते हैं उस सभी अधिक आप हमारे लिए जॉइस मेर मिनिस्ट्रीज एश्या में महतुपूर्ण हैं। हम आपकी सरहना करते हैं। आप सभागियों का धनिवाद देते हैं कि इस संसार भर की सेवकाई को आप सफल कर रहे हैं। एक साथ हम भूंकों को भोजन, गरीबों को कपड़े दे रहे हैं और पूरे संसार में सुसमाचार पचार कर रहे हैं। हमसे आज ही संपर करे या लॉग करे jmmmedia.org अपने प्रात्य निवेदन भेजे, हमारे स्रोत के विशे जाने, जॉइस की सभाओं के विशे जाने, और जैसे हम पूरे संसार में मस्सी के प्रेम को बाठते हैं तो आप हमारे साथ सहभागी हो जाएं।